हमारी रेगुलर स्क्रीन को वापस लाते हैं और इसके थ्रू समझते हैं कि प्रेशर फ्लो क्या है। तो जैसे कि ऑस्मोसिस आपको पता है, देखिए ऑस्मोसिस में क्या था, it is the process where the food is moved from high pressure area, that is high concentrated area, to low concentrated area. तो वैसे ही प्रेशर फ्लो है। ओके, हम साइंटिफिक डेफिनेशन में नहीं जाएंगे, जैसे हमें यहाँ पर दिख रहा है उसी के हिसाब से हम अभी डेफिनेशन बनाते हैं। दैट इज हाई प्रेशर से लो प्रेशर में जा रहा है, इसी को हम प्रेशर फ्लो बोलेंगे, राइट, इसी को हम प्रेशर फ्लो बोलेंगे। ओके, सो प्रेशर फ्लो क्या है? That is movement of substance from high pressure area to low pressure area is known as pressure flow. Simple सी बात है। Okay, so this is pressure flow. अब वापस हम अपने डायग्राम की तरफ आते हैं। ओके, सो देखो यहाँ पर क्या है, हाई प्रेशर क्रिएट हो चुका है, तो ये बेसिक सी चीज़ है और रियल लाइफ से अगर हम रिलेट करें या जनरल एग्जांपल ले तो बेसिक सी चीज़ है, अगर किसी पर्टिकुलर एरिया में या पर्टिकुलर जगह पे हाई प्रेशर क्रिएट हो जाएगा तो उसके अंदर के जो सब्सटेंसेस हैं वो ऑब्वियसली कहाँ जाएंगे, इमेजिन करके देखो, तो बेसिकली वो लो प्रेशर में जाएंगे। लो प्रेशर मतलब कहाँ, जहाँ एम्प्टी स्पेस है, ओके, जहाँ पर ज़्यादा एम्प्टी स्पेस है। हाई प्रेशर का मतलब क्या है, यहाँ पर आप क्या बोल सकते हो, यहाँ पर स्पेस पूरा ऑक्यूपाई हो चुका है, इसलिए यहाँ पर हाई प्रेशर क्रिएट हो गया है। ओके, सो इस तरीके से भी बोल सकते हैं, बट हम ये सिर्फ एक आइडिया था कि हम वा-, वैसे उस एग्जाम्पल से रिलेट करें, राइट। सो बेसिकली जहाँ पर हाई प्रेशर है वो, वो उसके अंदर का सब्सटेंस क्या कोशिश करेगा कि जहाँ पर खाली जगह है, जहाँ पर लो प्रेशर है वहाँ पर जाए, तो वही यहाँ पर होने वाला है। अपर साइड में जो फ्लोएम का है, जहाँ पर फूड एंड वाटर का हाई कॉन्सेंट्रेशन है, वहाँ पर हाई प्रेशर क्रिएट हो चुका है, तो प्रेशर फ्लो के थ्रू क्या होगा, लो प्रेशर में जाएगा फूड। जैसे कि यहाँ पर आपको दिख रहा है, देखो यहाँ पर हाई प्रेशर है, बीच में प्रेशर फ्लो दिखा रहा है कि मतलब इस डायरेक्शन में लो प्रेशर की तरफ आएगा। और अगला डायग्राम हमारा यही दिखाता है, देखिए आप ये देख सकते हैं, पहले वाले में अपर साइड में था, अब नीचे वाले में लोअर साइड में आ गया, राइट। सो प्रेशर फ्लो के थ्रू अभी ये जो हमारा फूड एंड वाटर है ये नीचे आ चुका है लो प्रेशर में। अब ये जो लो प्रेशर है, ओके, ये जो लो प्रेशर है ये एक तरीके से हेल्प कर रहा है, ओके। कैसे, देखो this high pressure in phloem, ये एक स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं जो आपको नीचे डिस्प्ले हो रहा है, देखिए this high pressure in phloem moves the food to all parts of the plant having less pressure. Okay, जैसे कि हमने पहले वाले डायग्राम में देखा तो उससे हमें क्लियर हो जाता है कि ये हाई प्रेशर से क्या हो रहा है, फ्लोएम में फूड मूव हो रहा है जितने भी पार्ट्स हैं जहाँ पर ले-, लेस प्रेशर है, लो प्रेशर है। ओके, अब यहाँ पर होगा क्या, अब लो प्रेशर कहाँ होगा, दो केसेस यहाँ पर निकलते हैं, हमारी रेगुलर स्क्रीन पे आ जाते हैं वापस। देखिए दो केसेस यहाँ पर निकलते हैं। पहला केस क्या, लेस प्रेशर कहाँ पर होगा, जहाँ पर फूड या वाटर, ओके, दोनों की, दोनों का बोल सकते हो या एक का, ओके। सो जहाँ पर सब्सटेंसेस, बेसिकली हम सब्सटेंसेस बोलते हैं वाटर एंड फूड को इसमें, ठीक है। फॉर एग्जांपल हम फूड एंड वाटर को सब्सटेंसेस बोल रहे हैं, ओके। सो लेस प्रेशर कहाँ होगा, पहला केस दैट इज वहाँ पर होगा जहाँ पर, अ, जो सब्सटेंस है उसका जो क्वांटिटी है या ज-, उसका जो कॉन्सेंट्रेशन है वो कम है, उसका जो कॉन्सेंट्रेशन है वो कम है। ये पहला केस निकलता है। पहला केस अगर स्टेटमेंट के थ्रू देखें तो क्या होगा, less pressure will be there where there is less amount of substance और लेस प्रेशर या less concentration of the substance, okay. ये पहला केस निकलता है। दूसरा केस क्या, the less pressure can be there where no substances are present, okay. So ये थे दो केसेस। पहला केस जहां पर लेस, अ, क्वांटिटी में सब्सटेंस है और दूसरा केस जहां पर है ही नहीं, मतलब जहां पर आप बोल सकते हो सब्सटेंस है ही नहीं, ओके। सो अब बेसिकली होगा क्या, ये हाई प्रेशर कैसे हेल्प करता है। अब हमारे रेगुलर स्क्रीन में अगले पॉइंट पे पहुंचते हैं कि ये हाई प्रेशर जो है how it helps in, uh, moving और transporting the food according to the needs to all parts of the plant. ये हो कैसे रहा है, तो ये हेल्प कैसे कर रहा है, obviously according to the needs बोला है, ओके, मतलब जहां पर लेस प्रेशर होगा, ओके, जैसे कि हमने देखा लेस प्रेशर कहाँ हो सकते हैं, तो जहां पर लेस प्रेशर होगा ऑब्वियसली वहां पर क्या होगा, या तो कम फूड होगा, वहां पर उसके रिक्वायरमेंट के हिसाब से फूड जाएगा, और या तो होगा ही नहीं फूड तो होगा क्या, वहां पर फुल्ली जितना उसका रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से वहां पर जाएगा, ओके। तो यहाँ पर हो क्या रहा है, लेस प्रेशर हमने क्या बोला, जहां पर फूड का रिक्वायरमेंट होगा वहां पर ही लेस प्रेशर होगा, ऑब्वियसली ये चीज़ बोली हमने, राइट। सो हाई प्रेशर क्या कर रहा है, हाई प्रेशर सब्सटेंस को, दैट इज फूड को, स्पेसिफिकली अभी ये, अ, ट्रांसलोकेशन का टॉपिक चल रहा है तो हम फूड बोलते हैं, ओके, फूड बोलते हैं, तो स्पेसिफिकली फूड बोलते हैं। तो ये हाई प्रेशर कर क्या रहा है, हाई प्रेशर ये कर रहा है कि जो फूड है वो लो प्रेशर में लेके जा रहा है। मतलब क्या हो रहा है, हाई प्रेशर जो है वो फूड को फ्लोएम में उस जगह ट्रांसपोर्ट कर रहा है जहां पर उसकी ज़रूरत है, ओके। इस तरीके से ये जो हाई प्रेशर है ये यहाँ पर हेल्प कर रहा है फूड को ट्रांसपोर्ट करने में इन द फ्लोएम जहाँ पर उसकी ज़रूरत है, ओके। इस तरीके से क्या हो रहा है, इस तरीके से जहाँ पर उसकी ज़रूरत है वहाँ पर वो पहुँच रहा है। इस तरीके से हाई, हाई प्रेशर हमें हेल्प कर रहा है फूड को ट्रांसपोर्ट करने में according to the needs. Okay, so ये स्टेटमेंट एक बार देख लो, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो आप या इसको लर्न कर लो। That is due to the high pressure this helps in moving the food in the phloem to all parts of the plant having less pressure. This allows the phloem to transport the food according to the needs to all parts of the plant. Okay, so ये था हमारा बेसिक चीज़ की है, ये जो हाई प्रेशर है ये क्या कर रहा है और इससे हेल्प कैसे हो रही है। सो ये देखो अभी वापस डायग्राम की तरफ आ जाते हैं। ओके, डायग्राम की तरफ आ जाते हैं। तो देखो प्रेशर फ्लो से जो फ्लोएम है उसके अंदर क्या हुआ, हाई प्रेशर क्रिएट हुआ अपवर्ड साइड में, अपर साइड में। ओके, अब प्रेशर फ्लो से लो प्रेशर की इसमें आ गया, देखिए ये नीचे आ गया है अभी, राइट, ये नीचे आ गया है। ओके, अब पहले वाले डायग्राम में देखो, जो हमारा पहला डायग्राम था उसमें क्या था, हाई प्रेशर से लो प्रेशर। ओके, तो ये लो प्रेशर था, ये जो नीचे वाला है ये लो प्रेशर है और ये हाई प्रेशर है, ऑब्वियस ही चीज़ है जैसे डायग्राम में दिख रहा है। ओके, तो अब ये जो लो प्रेशर नीचे दिख रहा है, अगले वाले डायग्राम में हमको देखने को मिलता है ये प्रेशर फ्लो के थ्रू ये जो फूड एंड वाटर है जिसका कॉन्सेंट्रेशन लगभग सेम है वो यहाँ पर पहुँच चुका है लो प्रेशर में, दैट इज रिक्वायर्ड पार्ट में। देखिए ये रिक्वायर्ड पार्ट है हमारा साइड का सिंक पार्ट या सिंक सेल, वहाँ तक ये उसके लगभग आसपास पहुँच चुका है। अब इसके आगे की प्रोसेस हम बाद में आगे डिस्कस करेंगे।